हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं nvs jsa 2022 इसके फाइनल रिजल्ट का जो भी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, तो इस वीडियो में हम उसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इसका फाइनल रिजल्ट कब तक आने की संभावना है। और आप लोगों ने ये चीज़ें देखी भी होंगी, अभी हाल ही में एक जो सर्कुलर है एनवीएस का, वो भी आपने इंटरनेट पर देखा होगा, जहां पर बात की गई है थर्ड मार्च तक जो एनवीएस है नवोदय विद्यालय समिति है, इसने तीन मार्च तक जितने भी जेएनवी हैं उनसे डेटा मांगा था जेएसए के संबंध में। जेएसए के जो भी वैकें-, वैकेंसी हैं, जहाँ जहाँ भी पोस्ट वैकेंट है, तो वहाँ से ये डेटा मांगा गया था। इस सर्कुलर को भी मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है और सेंट्रल गवर्नमेंट का जब भी जो है अपॉइंटमेंट लेटर इश्यू किया जाता है वो रोज़गार मेले में ही इश्यू किया जाता है। तो अभी हाल ही में 23 मार्च को रोज़गार मेला भी है, इसका प्रूफ भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि 23 मार्च को किस बेस पर जो है मैं बोल रहा हूँ, ये 23 मार्च को रोज़गार मेले का आयोजन किया जा रहा है। तो यहाँ एक संभावना बनती है फाइनल रिजल्ट की कि 23 मार्च को ही ये लोग फाइनल रिजल्ट इश्यू कर दें, क्योंकि एनवीएस का यही रहता है कि जिस दिन फाइनल रिजल्ट इश्यू करते हैं उसी दिन जो है मेल के द्वारा अपॉइंटमेंट लेटर भी भेज दिया जाता है। तो इन सभी बिंदुओं पर चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, ये जो सर्कुलर एनवीएस की तरफ से ये जो इंटरनेट पे घूम रहा है उसको आप एक बार देख लीजिए। और ये फेक नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट रियल है। तो मैं पहले आपको वही सर्कुलर आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, ये जो है इसको आप देख लीजिए, ये आपको दिख रहा होगा साफ। तो इसमें देखिए क्या लिखा है, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। डेट वगैरह सभी इसमें मेंशन है, तो उन सभी चीज़ों को आप देख लीजिए। डेट देखिए अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस, यानी कि जिस दिन डीवी कंप्लीट हुआ, क्योंकि 28 फरवरी तक डीवी चला, कुछ लोग अब्सेंट हुए थे तो उनको 28 फरवरी को यहाँ पर बुलाया गया था एनवीएस की तरफ से, ठीक है। तो 28 फरवरी को डीवी कंप्लीट हुआ और उसी दिन ये जो है लेटर इश्यू किया गया। और इसमें क्या इन्फॉर्मेशन मांगी गई वो आप देख लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट अर्जेंट, यानी कि अर्जेंट बेसिस पर इस लेटर को यहाँ पर जारी किया गया। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जो भी चीज़ें लिखी हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। To the deputy commissioner Navodaya Vidyalaya Samiti all regional office, subject इसमें confirmation of vacancies for the post of JSA JNV cadre regarding, ठीक है। तो जेएसए की जो पोस्ट है जेएनवी कैडर की, उसी के संबंध में जो भी वैकेंसी है उनके संबंध में ये लेटर इश्यू किया गया था। क्या बोला गया था इसमें देख लीजिए, इसमें ये बोला गया था, एज अवेयर समिति had notified vacancies for the post of JSA JNB cadre under direct recruitment in the month of January 2022. Computer based test and skill test activities have been completed and now process of preparation of select panel is under process. ठीक है, It is therefore requested to please arrange to furnish vacancy position for the post of JSA in JNBs under your region, including anticipated vacancies on retirement for the month of March 2023 also. यानी कि यहाँ पर वो भी वैकेंसी मांगी गई हैं जो एंटीसिपेटेड वैकेंसीज हैं, जो भी लोग 2023 तक रिटायरमेंट होने वाले हैं। To this office positively by third March, यानी कि आप देख सकते हैं कितना अर्जेंट बेसिस पर इसको इश्यू किया गया था। तीन मार्च तक ये जो है चीज़ें सबमिट करनी थी, जितने भी रीजनल ऑफिस हैं उनको जो हेड क्वार्टर को ये इन्फॉर्मेशन पहुंचानी थी। ठीक है, इस ईमेल पर इन्होंने ये चीज़ यहाँ पर बोली है और ये यहाँ पर फॉर्मेट, इस फॉर्मेट में यहाँ पर जो है सूचना मांगी गई है। Name of the JNB district और number of the vacancies of JSA और number of female staff in in the JNB including teaching and non teaching. ठीक है, तो ये एक जो है पॉजिटिव चीज़ आप इसको मान सकते हैं कि 23 मार्च को रिजल्ट होने की एक पॉजिटिव चीज़ इसको आप लेके चल सकते हैं, क्योंकि अर्जेंट बेसिस पर इन चीज़ों को मांगा गया है। तो हो सकता है कि ये 23 मार्च को यहाँ पर इस चीज़ को जो है रिलीज़ करें ये फाइनल रिजल्ट। ठीक है, ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और यहाँ पर एक जो कंट्राडिक्शन जो हो रहा है वो इससे हो रहा है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए मैं वो आपको पीडीएफ दिखा देता हूँ जहाँ से थोड़ा कंट्राडिक्शन हो रहा है, तेईस मार्च को थोड़ा मुश्किल लग रहा है। चलिए दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी एक nvs का ही है। यहाँ पर nvs में इस समय क्या चल रहा है कि जो है प्रोविजनल ट्रांसफ़र जो है राउंड यहाँ पर चल रहे हैं। ये अभी पहला राउंड चल रहा है, इसके बाद जो है सेकेंड राउंड चलेगा। तो हो सकता है कि अगर तेईस को ना आया तो हंड्रेड परसेंट जो है आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो मई में जाएगा। ठीक है, अगर तेईस मार्च को नहीं आता है तो आप मान के हंड्रेड परसेंट मान लीजिए ये तेईस मार्च वो मई से पहले कोई आने की इसके चांस नहीं है। इसका मतलब यही होगा कि ये जो ट्रांसफ़र राउंड इसमें चल रहे हैं इनके कंप्लीट होने के बाद ही जो है इनका रिजल्ट आ पाएगा। ठीक है, तो ये भी एक आप मान सकते हैं कि ट्रांसफ़र कंप्लीट होगा तभी जो है वहाँ पर अच्छे से जो वैकेंसी है वो रिपोर्ट हो पाएंगी, कहाँ पर कितनी खाली है। ठीक है, क्योंकि ट्रांसफ़र कंप्लीट होगा तभी तो पता चलेगा। तो ये भी मान सकते हैं कि अब चीज़ें जो भी हैं आप तेईस मार्च को ही ये चीज़ें क्लियर होंगी। अगर तेईस मार्च को नहीं आता है तो हंड्रेड परसेंट आप मान लीजिएगा मई से पहले कोई चांस नहीं आने के, मई में ही आएगा। अब nvs ने ऐसा कभी किया नहीं है कि पहले लिस्ट जारी कर दे उसके बाद जो है यहाँ पर ज्वाइनिंग का प्रोसेस करे। इसका यही रहता है अभी तक जो भी लास्ट में जो भी recruitment हुए हैं, उनमें ये क्या करते हैं कि जिस दिन फाइनल रिजल्ट देते हैं उसी दिन मेल के द्वारा अपॉइंटमेंट लेटर भी इश्यू कर दिया जाता है। ठीक है, अगर ये करें तो ये अच्छा है, क्योंकि जो भी कैंडिडेट हैं, क्योंकि 1200 के आसपास ने डीवी कराया है और 622 वैकेंसी है, अगर ये फाइनल लिस्ट जारी कर देते हैं तो काफ़ी स्टूडेंट को यहाँ पर फ़ायदा होगा, जिनका नहीं होगा वो अपना अगला अगला कुछ देखेंगे। तो यहाँ पर 1200 के 1200 कैंडिडेट यहाँ पर फंसे हुए हैं और ऐसा होगा नहीं। अब देखिए क्या होता है, तेईस मार्च तक का वेट करिए। आज कितनी डेट हो गई, आज सत्रह हो गई, पाँच से छः दिन है, देख लीजिए अगर तेईस को आ जाता है अच्छी बात है, नहीं तो आप मई से पहले इसको एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। कुछ और चीज़ें मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। चलिए एक चीज़ ये भी देख लीजिए आप, ये जो मैं बोल रहा हूँ तेईस मार्च को जो रोज़गार मेला है किस बेस पर बोल रहा हूँ। देखिए ये एक कैंडिडेट है, यहाँ पर यहाँ पर देख लीजिए temporary appointment to the post of junior accounts assistant, इसको जो है मेल किया गया है। यहाँ पर आप देख लीजिए, ये देखिए मेल किया गया है, इसमें क्या लिखा है, it is learned that the Rozgar Mela is preponed and now scheduled on twenty third March 2023, यानी कि तेईस मार्च को शेड्यूल्ड है रोजगार मेला। Hence you are advised to submit the necessary documents and get their certificates verified before twenty first March 2023 so that appointment letters will be handed over to the candidate during the Rozgar Mela. यानी कि रोजगार मेला तेईस मार्च को हंड्रेड परसेंट है। ये जो है रेलवे का पोस्ट होता है जूनियर अकाउंट्स, उसको जो है ये जो है मेल भेजा गया है। तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि रोजगार मेला जो है आपका तेईस मार्च को ही यहाँ पर होने वाला है। अब ये देखने वाली बात होगी nvs jsa के कैंडिडेट्स को कि तेईस मार्च को उनका क्या होता है। चांस हैं फिफ्टी फिफ्टी मान के चल सकते हैं, फिफ्टी परसेंट चांस हैं कि तेईस मार्च को ये लोग अपॉइंटमेंट इश्यू कर दें। लेकिन यहाँ पर जो चीज़ें थोड़ा जो है कॉन्ट्राडिक्शन जो आ, करती हैं वो यही है, एक तो ट्रांसफ़र राउंड चल रहा है, ठीक है, और जो दूसरी चीज़ है कि 28 तारीख 28 फरवरी को इसका डीवी कंप्लीट हुआ। अभी सिर्फ जो 23 तारीख तक की अगर आप बात करेंगे तो तेईस दिन ही हुए होंगे डीवी कंप्लीट होने के, ठीक है। तो अभी आज तक ऐसा कोई रिजल्ट एनवीएस की तरफ से इतनी जल्दी जो है रिलीज नहीं किया गया, क्यों सिर्फ तेईस दिन में कोई रिजल्ट फाइनल रिजल्ट अभी तक नहीं किया गया है। इससे ज़्यादा की बहुत ज़्यादा जो है समय लिया गया है, किसी में दो महीने तीन महीने, लगभग सभी में तीन से चार महीने बाद जो है फाइनल रिजल्ट यहाँ पर दिया गया है। आप कोई भी रिजल्ट उठा लेना, लैब अटेंडेंट, ईसीपी, सभी को तीन से चार महीने बाद ये लोग फाइनल रिजल्ट देते हैं। तो तेईस दिन में रिजल्ट देना थोड़ा इम्पॉसिबल लगता है, लेकिन होने को कुछ भी हो सकता है। तो तेईस मार्च का आप वेट करिए, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट फिफ्टी फिफ्टी का लेके चलिए, चांस हैं। अगर आ जाता है तो उससे अच्छा कुछ होगा नहीं, नहीं आता है तो मई तक आपको वेट करना होगा। मई से पहले कुछ कोई रिजल्ट नहीं आने वाला है, क्योंकि मई जून में ही जो है रोजगार मेला भी नेक्स्ट लगेगा इस रोजगार मेले के बाद, और तभी ट्रांसफ़र राउंड भी कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद ही चीज़ें जो है निकल के सामने आएंगी। तो ठीक है, इस वीडियो में यही सब बताना था। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो भी चीज़ें होंगी आपको यहाँ पर इन्फॉर्म कर दी जाएंगी। N V S J S A final result के संबंध में जो भी चीज़ें होंगी आपको पता चल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.